कहते हैं कि जैसे कर्म करते हैं, उसका फल अवश्य भोगना पड़ता है। इसीलिए भगवान ने हमें यह मनुष्य शरीर दिया है कि हम अच्छे कर्म करके अपने पूर्व जन्म में किए गए पापों को धो सकें और अधिक से अधिक पुण्य कमा सकें। परंतु हम मनुष्य शरीर पाकर इस संसार में आकर सब कुछ भूल जाते हैं। हमें ये ज्ञात ही नहीं रहता कि हमारे कर्म, हमारा अगला जन्म, हमारा परलोक निर्धारित करेगा। और जाने अनजाने में भी ऐसे कर्म कर बैठते हैं जिससे दूसरों का अहित हो, जिससे किसी का दिल दुखे। कई बार व्यापार को व्यापार कहकर ऐसे कर्म कर लिया करते हैं जिसमें झूठ, कपट, बेईमानी हो। और ऐसा करके हम ये विचार नहीं करते हैं कि हमें इस संसार में नहीं रहना, हमें परमात्मा के पास लौटना है। हम केवल बिना सोचे समझे इस संसार में सम्मान सम्मान मिले, लोगों के सामने हमारी बड़ाई हो, सिर्फ उस चीज़ को देखते हुए रुपया पैसा कमाने में लगे हैं, चाहे वो बेईमानी से हो, झूठ कपट से हो। लेकिन इस बेईमानी से कमाए गए धन का फल भी आपको भोगना पड़ेगा। इसको जानने के लिए पहले सुनते हैं एक श्लोक। अवश्यमेव भोक्तव्यं कृतं कर्मं शुभाशुभं, न भुक्तं क्षीयते कर्म कल्पकोटि शतैरपि। अर्थात किया हुआ शुभ तथा अशुभ कर्म का फल अवश्य ही भोगना पड़ता है। सौ करोड़ कल्पों तक भी किया हुआ कर्म बिना भोगे क्षय नहीं होता, अर्थात खत्म नहीं होता। इससे हमने ये तो जान लिया कि चाहे आप इस मनुष्य शरीर को पाकर अच्छे कर्म करें चाहे बुरे कर्म करें, दोनों का फल आपको भोगना पड़ेगा। और जब तक आप उसे भोगेंगे नहीं तब तक वो आवागमन का चक्र चलता रहेगा। आपको बार-बार इस धरती पर जन्म और मरण होता रहेगा। हमने ये तो सुन लिया कि कर्मों का फल भोगना पड़ता है, और ये भी सुन लिया कि बेईमानी से अगर कर्म करेंगे तो उसका फल भोगना पड़ेगा। पर इसका क्या प्रमाण है? इस बात को प्रमाणित करने के लिए आज हम सुनेंगे एक सत्य घटना।
ऐसी घटना जो एक साधु बेला के संत के साथ में घटित हुई हैं। अभी वर्तमान में वे साधु, परंतु उनसे भी अनजाने में ऐसा पाप हुआ। उन्होंने इतने घोर पाप किए जिसके कारण उनको उसका फल भोगना पड़ा। उन्होंने झूठ से, छल से, बेईमानी से और लूट मार करके रुपया कमाया, लेकिन उस रुपया जिसके साथ बेईमानी की उसका फल उसको उन साधु को भोगना पड़ा। तब उन्हें चेत हुआ और अब वे उस धन को पूरी तरह से छोड़कर साधु संतों की संगति में लग चुके हैं। कहानी शुरू होती है साधु बेला के उस संत की जब वे गृहस्थ आश्रम में थे। हम मनुष्यों की चार अवस्था होती है, उसमें गृहस्थ आश्रम प्रमुख है। गृहस्थ आश्रम में हमारी जैसी क्रिया होती है उसका फर्क हमारे आने वाली पीढ़ी पर, हमारे बच्चों पर भी पड़ता है। गृहस्थ आश्रम में एक व्यक्ति का जैसा आचरण होता है उससे उस घर में रहने वाले बुजुर्ग, उनका जीवन भी अच्छा बना रहता है। और गृहस्थ आश्रम में जो व्यक्ति है उसके संस्कार अच्छे होते हैं। वे अगर अपने माता पिता की सेवा करते हैं तो इससे बच्चे जो अपनी बाल्यावस्था को जी रहे होते हैं उनकी भी जीवन में संस्कार के बीज बो बोते हैं। तो जिस साधु बेला के संत की बात हम कर रहे हैं जो अभी गृहस्थ आश्रम में हैं, तो वे अपनी कहानी सुना रहे हैं कि उस समय उनके पास में रुपए पैसे की कमी थी। जो साधु बेला के संत हैं जो उस समय पहले गृहस्थ आश्रम में थे, उनके पास उस समय रुपए पैसे थोड़े कम थे और साथ में उनकी कोई संतान भी नहीं थी। जब व्यक्ति के पास पैसा भी नहीं और संतान भी नहीं तो अवश्य ही वे चिंतित रहा करते थे। इस चिंता में उनका जीवन निकले जा रहा था। एक दिन भगवान की उन पर ऐसी कृपा हुई कि जो साधु बेला के संत अभी बने हुए हैं और जब वे पहले गृहस्थ आश्रम में थे तब उन पे एक ऐसी कृपा हुई कि उन्हें एक साथी मिला जिसने उनको आकर कहा कि मेरे पास में बहुत धन है और तुम मेहनत कर सकते हो, तो क्यों ना रुपया तो मैं लगा दूंगा और तुम और हम मिलकर हिस्सेदारी में दुकान कर लें।
हिस्सेदारी में किया गया काम बहुत मुश्किल से ही सफल हो पाता है। जब दोनों की आपसी एक दूसरे से मेल जोल हो, एक दूसरे पे किसी प्रकार का कोई शक नहीं हो, पूरी तरह से एक दूसरे पे विश्वास हो, एक दूसरे के कार्य पे विश्वास हो, तभी हिस्सेदारी का कार्य सफल हो पाता है। अब देर क्या थी? जो गृहस्थ आश्रम में थे व्यक्ति जिनकी हम कथा सुन रहे हैं तो वे तैयार हो गए क्योंकि उनके पास में पैसा तो था नहीं। और जब उनका साथी उनको पैसा देने के लिए तैयार हुआ तो उन्होंने कहा, ठीक है, मैं तैयार हूँ। दोनों ने मिलकर एक दुकान का कार्य शुरू किया। भगवान नारायण की उन पर ऐसी कृपा हुई कि उन्होंने मुंबई में रुई की गांठें खरीदी। उसमें उन्हें एक लाख रुपए का फ़ायदा हुआ। उस फ़ायदे के कारण मुंबई से उन दोनों मित्र के पास में एक लेटर आया, पत्र आया कि तुम अपने एक लाख रुपए ले जाओ, क्योंकि उनका जो सामान से जो उनका मुनाफा हुआ था एक लाख रुपए का, तो जो मुंबई के वहाँ से जो कंपनी जो जहाँ पे भी उन्होंने अपना सामान बेचा था, तो उन्होंने उनको कहा कि एक रुपये, एक लाख रुपए तुम मुंबई आकर ले जाओ। तो वे दोनों मित्र जो एक दूसरे के साथ में दुकान का काम कर रहे हैं, उनको बड़ी प्रसन्नता हुई, क्योंकि जो काम करते हैं और उसमें सफलता मिल जाती है तो और चाहिए क्या। वे दोनों मुंबई जाकर रुपया लेने के लिए वे चले गए। मुंबई पहुंचकर वे दोनों एक होटल में ठहरे। होटल में ठहरे और फिर कुछ देर विश्राम करने के बाद में उन्होंने दिन भर मुंबई घूमे, मुंबई की सैर की। तब जो संत अपनी कहानी सुना रहे हैं, उनके साथी ने उनसे कहा, अभी दो तीन दिन और मुंबई ठहर लेते हैं। मुंबई इतनी सुंदर जगह है, आए हैं तो क्यों ना पूरी तरह से घूम लें, खूब सैर कर लें। रोज़ रोज़ इतनी दूर तो नहीं आ सकते ना। हम भी कई बार ऐसा ही सोचते हैं, किसी दूर जगह पर जाते हैं और अगर वो सुंदर जगह लगती है तो ऐसा लगता है रुक जाते हैं। वही बात उनके साथ हुई। तो दो तीन दिन उन्होंने मुंबई की सैर की, खूब घूमे, बहुत कुछ देखा। फिर उन दोनों मित्रों ने जाकर एक लाख रुपए, जिसको उन्होंने अपने जो मुंबई में रुई की गांठें उन्होंने बेची थी, उससे मिले थे एक लाख रुपए, तो वो एक लाख रुपए वो वहाँ से लेके आ जाते हैं और वापस अपनी होटल पे लौट लौट आते हैं।
अब होटल दोनों मित्र आ चुके हैं और उनके साथ है एक लाख रुपए। मुंबई की उन्होंने सैर कर ली है। अब समय था वापस अपनी जगह जहाँ से वे आए थे वहाँ लौटने का। परंतु जो संत अपनी कहानी सुना रहे हैं, उन्होंने ऐसा कहा कि उस रात मेरे मन में पाप उदय हुआ। मैंने सोचा कि यदि इस साथी को मार डाल दिया जाए तो जो सारे रुपए हैं, एक लाख रुपए, वो सारे मेरे हो जाएँगे। ऐसी सोच आना उस मित्र के, जो कुछ देर पहले मित्र थे, एक दूसरे के साथ कार्य शुरू किया था, दोनों को मुनाफा हुआ, दोनों रुपया लेने के लिए मुंबई भी आए। मुंबई आके उन्होंने इतनी सैर भी की, लेकिन एक लाख रुपए देखते ही उस गरीब व्यक्ति जिसके पास पैसा नहीं था, उसके मन में ये चोर आ गया कि क्यों ना मैं इस दूसरे साथी को मार डालूं, क्योंकि आज एक लाख रुपए जो मिले हैं वो हम दोनों को बंटवारा करने पड़ेंगे, परंतु अगर ये मर जाएगा तो ये सारे रुपए मेरे हो जाएँगे। इससे ये बात तो साबित हो जाती है कि हम कोई भी पाप कर्म सबसे पहले रुपए पैसे को देखकर करते। केवल जीवन का एक लक्ष्य बना रखा है, वो है रुपया पैसा। किसी भी तरह बस रुपया पैसा हमको मिल जाए। यही भाव के कारण हम ये बिल्कुल विचार नहीं करते कि हम कर क्या रहे हैं। कई बार ये जो संत अपनी कहानी सुना रहे हैं, वैसा काम हम भी करते हैं। चाहे हम कोई भी धंधा कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, चाहे कुछ भी कर रहे हैं, चाहे हम एक घर में हाउस वाइफ ही हैं, फिर भी रुपए पैसे के लिए छोटी छोटी बात पर झूठ बोल देना, कपट कर लेना, किसी के साथ बेईमानी कर लेना, ये हमारा रोज प्रतिदिन का काम बन चुका है। आज की कहानी से हम जानेंगे कि कैसे ये छोटी छोटी बात पर झूठ, किसी के साथ बेईमानी का फल हमें भोगना पड़ता है। हम आगे बढ़ते हैं। उसने अपने मित्र को मार डालने का निश्चय कर लिया और रात में होटल के कमरे से नीचे उतरा, चुपचाप बाजार में चला गया और वहाँ से जहर खरीद कर ले आया। होटल लौटता है जहर लेकर और आकर दूध के ग्लास में उस जहर को घोलकर अपने उसी साथी को पिला देता है जिसका सारा रुपया वो गरीब मित्र हड़पना चाहता था। वास्तव में वो मित्र कहलाने लायक ही नहीं था, क्योंकि एक मित्र वही है जो अपने दुख से ज़्यादा अपने मित्र के दुख को माने, ना कि अपनी खुशी के लिए अपने मित्र को दुखी कर दे। जैसे ही वो जहर वाला दूध उस साथी ने पिया तो रात में ही उसकी मृत्यु हो गई। मृत्यु होने के बावजूद भी उस जो गरीब, जो संत अपनी कहानी सुना रहे हैं, उनके मन में एक बार भी ये बात नहीं आई कि उन्होंने कितना गलत कार्य किया है। उन्होंने प्रातःकाल ही जाकर किराए पर एक कार लिए और उस कार के अंदर जो उनका मरा हुआ साथी था, उसको डाला और वहाँ पर पूछने वाले लोगों को बताया कि ये बीमार है, इसीलिए इसे कार में लेकर दिखाने के लिए जा रहा हूँ। इस तरह से वो चोर चोर इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि उसके मन में रुपए पैसे कमाने के लिए चोर आ गया था। वही संत जो अभी वर्तमान में संत हैं, जो अपनी कहानी सुना रहे हैं, वे अपने उस मरे हुए साथी को कार में लेटाकर वहाँ से कार को लेकर सीधे समुद्र के किनारे ले जाते हैं। मुंबई में बहुत समुद्र है, वहाँ समुद्र में ले जाकर अपने उस मरे हुए साथी को समुद्र के किनारे लेट, लेटा देता है। और जो कार वाला, क्योंकि किराए पे कार ली थी तो उस कार वाले को सौ रुपये देता है और वहाँ से भेज देता है। अब उसको ऐसा लगता है कि उसने समुद्र के किनारे अपने मरे हुए साथी को रखा, समुद्र की लहरों के साथ में वो साथी उसमें डूब गया और उसकी इस घटनाक्रम को किसी ने नहीं देखा। ऐसा उसका मानना था। अब वे आनंद से एक लाख रुपए लेकर खुशी मनाते हुए घर लौटकर आ जाते हैं। इधर उनका समाचार, जब वे वहाँ आते हैं तो उनके आने का समाचार उनके जो हिस्सेदार हैं, जिनके साथ में उन्होंने साझेदारी की थी, जो अपना रुपया पैसा लगा रहा था उनके काम पर, उनके घर वालों को भी मालूम होता है। तो वे दौड़ के चले आते हैं और आकर जो व्यक्ति है उनसे आकर पूछते हैं कि सेठ जी, हमारा आदमी मतलब मेरे घर का आदमी भी तो आपके साथ मुंबई गए थे तो आप उसे कहाँ छोड़ कर आ गए और उनको क्या हुआ? क्योंकि दोनों साथी मित्र साथ में गए थे, परंतु लौटता केवल एक, क्योंकि एक ने लालच में आकर अपने दूसरे मित्र को मार दिया है। तो जो दूसरे मित्र के परिवार वाले हैं वो पहले मित्र से पूछ रहे हैं, पहले व्यक्ति से पूछ रहे हैं कि हमारा व्यक्ति कहाँ है। तब उस व्यक्ति ने बोला कि वो बस उनकी बात सुनकर ही झूठ मूठ का उसने रोना शुरू कर दिया और अपने शब्दों में पूरी तरह से दुख और शोक को लाते हुए बोला, भाई, उसे मुंबई जाकर हेजा हो गया। उसका बहुत इलाज कराया, किंतु वह मर गया। मैंने उन्हें आठ दस हज़ार रुपये भी दे दिए, जिससे आठ दस हज़ार रुपये मैंने उसको दिए भी, लेकिन उसका हेजा ठीक ही नहीं हुआ। जब ये सब मन घड़ंत कहानी उस मित्र ने, उस चोर व्यक्ति ने अपने ही साथी परिवार के, साथी व्यक्ति के परिवार को सुनाई तो उन्हें उसकी बात पर पूरा पूरा विश्वास हो गया और उन्होंने उसे ईमानदार और धर्मात्मा समझा। क्यों? इसलिए धर्मात्मा, क्योंकि जब उसने कहा था कि जब उस साथी को हेजा हो गया तो मैंने उसको आठ दस हज़ार रुपये दे दिए। इस बात को सुनकर उस परिवार वाले ने सोचा कि कितना धर्मात्मा है। उसके परिवार वालों को कहाँ पता था कि जिस व्यक्ति के बारे में ये सोच रहे हैं कि वो हेजे से मर गया, वास्तव में उसका हत्यारा तो उनके सामने खड़ा हुआ वह व्यक्ति ही था। इसी अनजानपने के कारण उन्होंने उसे चालीस हज़ार रुपए दे दिए। इस तरह से जो साथी व्यक्ति का परिवार वाले होते हैं, वो वहाँ से घर से लौटकर चले जाते हैं। इधर जो साधु बेला के संत अपनी कहानी सुना रहे हैं, अपने गृहस्थ आश्रम के समय की, वे बताते हैं कि उस समय उनको किसी भी बात की चिंता ही नहीं रही। उनको ऐसा लगा कि अब उनकी जो सफलता थी उसके बीच का कांटा भी निकल गया, वो साथी मर चुका है, उसने अपना रुपया भी लगा दिया, जिसके कारण अब सारा रुपये का मालिक वो खुद है। इसलिए वो आनंद पूर्वक रहने लगे। उनकी ज़िंदगी में चैन की वंशी बजने लगी। हमने पहले भी बताया था कि उनके कोई संतान नहीं थी, तो एक साल के बाद ही उनके एक पुत्र भी हो गया। अब तो उनकी ज़िंदगी में कोई कमी रही नहीं, क्योंकि रुपए पैसे की कोई कमी थी नहीं। झूठ कपट बेईमानी से अपने साथी मित्र को मार करके उन्होंने रुपया कमा लिया था। और जो संतान नहीं थी, जिसका दुख उन्हें सताया जा रहा था, वो भी अब खत्म हो गया, क्योंकि अब उनके एक पुत्र हो गया।
उन्होंने मन ही मन कहा कि मैंने हिस्सेदार को मारकर बड़ा अच्छा कार्य किया। मेरे पास में रुपया भी हो गया और मेरे लड़का भी हो गया। क्योंकि उनके पहले कोई संतान नहीं थी और अब लड़का हुआ तो लड़के को वे बड़े लाड प्यार से पालते। दिन भर केवल उसके आराम के बारे में सोचते रहते और उसके साथ सुख से अपने दिन बिताने लगे। धीरे धीरे वो लड़का बड़ा हुआ। उसकी पढ़ाई शुरू हुई। शिक्षा के लिए अंत में उसे इंग्लैंड भेज दिया। पैसे की तो कोई कमी थी कहाँ उस व्यक्ति के पास? अपने साथी मित्र, अपने हिस्सेदार को बेईमानी से मारा था, रुपया कमाया था और पैसा लगाया था ही कहाँ उसने। तो अब अपने बेच, अपने बेटे पे तो लगाता ही। अब उसने लड़के को इंग्लैंड पढ़ने के लिए भेजा। कुछ दिनों पश्चात लड़का शादी के लायक हो गया। इंग्लैंड पढ़ने गया है, इस बात की चारों ओर धूम मच गई। चारों ओर से बड़े बड़े घरानों के सेठ लोगों के शादी के लिए प्रस्ताव आने लगे। कोई बीस हज़ार रुपये देने की बात कहता था तो कोई पचास हज़ार रुपये देने की बात कहता था। इससे उस चोर व्यक्ति के मन में पूरा पूरा विश्वास हो गया था कि एक लाख रुपए तो उसको सगाई में ही मिल जाएँगे और बाकी के उस लड़के के विवाह में, क्योंकि मेरा लड़का तो विलायत माने इंग्लैंड पढ़कर जो आया है। कहने का तात्पर्य उसने चाहे अपने हिस्सेदार को मार दिया था, चाहे उसने उस हिस्सेदार के परिवार वालों को झूठ बोल दिया था, उनके साथ में कपट करके चालीस हज़ार रुपये उनसे हड़प लिए थे, परंतु फिर भी उसे अपने कृत्य पर किसी भी प्रकार की कोई शर्मिंदगी नहीं थी। उसे अभी भी यही लग रहा था कि जो उसने किया वो बहुत अच्छा किया, तभी तो अपने उस साथी मित्र को मारने से उसने रुपया भी कमा लिया और आज उसको संतान भी हो गई। और अब संतान इंग्लैंड पढ़ रही है, जिसके कारण जब उसकी शादी होगी तो वहाँ से भी बहुत सारा रुपया आ जाएगा। केवल रुपया रुपया रुपया, धन दौलत धन दौलत धन दौलत, इसके अलावा उस व्यक्ति को कुछ दिख ही नहीं रहा था। और उस व्यक्ति को क्या, कहीं ना कहीं ये हालत हमारी भी है। आप स्वयं खुद से प्रश्न करें, क्या आज हम हर चीज़ को रुपए से नहीं तोलते? चाहे किसी भी तरीके से हम बस रुपया कमा लें, चाहे किसी भी तरह हम सामने वाले से सम्मान पा लें, चाहे कुछ भी बोलना पड़े, चाहे झूठ बोलना पड़े, चाहे हम मन में जानते हैं कि हम कितने गलत हैं, उसके बावजूद भी हम सामने वाले से तारीफ़ पाना चाहते हैं, उसके लिए हम झूठ बोल देते हैं। जैसा कि इस व्यक्ति ने उस हिस्सेदार व्यक्ति के परिवार वालों के सामने झूठ बोला, सिर्फ़ इस बात से कि वो तारीफ़ का पात्र बन जाए। अब वो बेटा, उस चोर व्यक्ति का बेटा विलायत से पढ़कर आ जाता है। आने के बाद एक दिन वो रात में सिनेमा देखने के लिए जाता है। रात में ही उसे बुखार आ जाता है। जैसे ही उस बच्चे को बुखार आता है तो उसका पिता बहुत घबरा जाता है। वो बहुत बड़े बड़े डॉक्टर को बुलाता है और अपने बच्चे को उसको दिखाता है। डॉक्टर कहता है, सेठ जी, चिंता की कोई बात नहीं है। ये रात भर सिनेमा में गया था, इसलिए जागा हुआ है ना, इसलिए नहीं सोने के कारण इसको बुखार हो गया है। आप चिंता ना करें, उतर जाएगा। डॉक्टर ने उसको दवाई दी और उस व्यक्ति ने अपने बेटे को दी और वो वहाँ से चला गया। उसने दवाई ले ली, परंतु फिर भी जब सुबह देखा तो 104 डिग्री बुखार उस व्यक्ति के बेटे को था। तो वह व्यक्ति बहुत घबराया। थोड़ी देर बाद में देखा तो उसका बुखार 106 डिग्री निकला। उस व्यक्ति के तो होश ही गुम हो गए। उसे अपनी संतान से बहुत प्रेम था। उसने शहर के बड़े बड़े प्रसिद्ध डॉक्टरों को बुलाया और अपने बेटे को दिखाया। सबने लड़के को देखा और उस व्यक्ति ने हर डॉक्टर को 500 500 रुपए दे दिए, केवल अपने बच्चे को देखने के लिए। सबने अच्छी प्रकार से देखने के बाद में बोला, सेठ जी, यह लड़का बचेगा नहीं, इसे क्षय हो गया है। क्षय हेजा बीमारी होती है। जब उसने डॉक्टर से ये बात सुनी तो वो घबराया और रोने लगा। हमारा भी यही हाल होता है कि जब हम इस संसार में जिससे बहुत अधिक प्रेम करते हैं और डॉक्टर या कोई भी उसके बारे में कुछ ऐसी बात कह देता है तो हम अपने रोने को रोक नहीं पाते। तो ये स्वाभाविक था। उसने रोकर डॉक्टर से कहा, चाहे जितना रुपए खर्च हो जाए, इसकी चिंता नहीं करो, पर मेरा इस लड़के को बचा लो, ये मेरी इकलौती संतान है, ये मेरे सुख का कारण है। डॉक्टरों ने सलाह करके बताया कि आपके पास पैसे की कमी नहीं है, इसलिए आप इसे स्विट्ज़रलैंड ले जाओ, वहाँ इसका इलाज करा दो तो शायद हो सकता है ये बच जाए। इसके अलावा कोई तरीका नहीं है।
चिंता किस बात की थी? उस व्यक्ति के पास में पैसे की तो कोई कमी थी नहीं और उसे अपनी संतान प्यारी थी, उसका जीवन प्यारा था। इसलिए वह उसे लेकर स्विट्ज़रलैंड चला गया और वहाँ पर एक साल तक रहकर लड़के का इलाज कराया। लड़के के इलाज में वो प्रतिदिन खूब रुपया पैसा लुटाता रहा। अंत में एक वर्ष के पश्चात स्विट्ज़रलैंड के डॉक्टर्स ने भी जवाब दे दिया और कहा, तुम्हारा ये लड़का कुछ दिन ही और जिएगा, अब ये बचेगा नहीं। डॉक्टर से ये बात सुनने के बाद उस व्यक्ति की उम्मीद पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी थी। वह माथा पीटता, रोता धोता अपने बेटे को पुनः अपने देश में, अपने शहर में लेकर आ गया। घर वालों को, रिश्तेदारों को, उसके मिलने वालों को जब ये मालूम हुआ तो सब उसके बेटे को देखने आने लगे। धीरे धीरे उस बच्चे की मृत्यु का समय निकट आ गया। तब उस बेटे का पिता, वही पिता जिसने एक दिन अपने हिस्सेदार मित्र को छल कपट से मारा था, वही पिता दो घंटे पहले रोता धोता सिर पीटता अपने लड़के के पास आया और उसकी तरफ़ मुँह करके आवाज़ देकर कहा, बेटा, जरा आँखें तो खोल दे। उसने मेरी आवाज़ सुनकर, उसने, उस बेटे ने, उस अपने पिता की आवाज़ सुनी तो एकदम आँखें खोल दी और आँखें खोलते ही वह हंसा। लड़के को मृत्यु के मुँह में जाते हुए और ऐसे हँसते हुए देखकर उस व्यक्ति के आश्चर्य का ठिकाना ही नहीं रहा। उस पिता ने रोते हुए अपने पुत्र से हंसने का कारण पूछा कि तुम हंस क्यों रहे हो? तुम्हारी मृत्यु का समय निकट है, फिर भी? उस बेटे ने कहा, पिताजी, आपने मुझे पहचाना कि मैं कौन हूँ? ये बात सुनकर उस पिता को कुछ समझ नहीं आया। उसने कहा हाँ मैं जानता हूँ कि तुम मेरे बेटे हो। उस बेटे ने कहा, आप मेरी और गहरी दृष्टि से देखो, मुझे पहचानो कि मैं वही तुम्हारा हिस्सेदार हूँ। मैं वही तुम्हारा हिस्सेदार हूँ जिसे तुमने धोखे से मुंबई में जहर देकर मार डाला था। मैं वही तुम्हारा हिस्सेदार हूँ जिसे तुमने धोखे से मुंबई में जहर देकर मार डाला था।
जैसे ये बात उस बच्चे का पिता सुनता है, वो आश्चर्यचकित रह जाता है, क्योंकि ये बात उसने मुंबई से लौटकर किसी को भी नहीं बताई थी। वो पुत्र बोलता है कि मैं अब तुम्हारा बेटा बनकर आया हूँ, सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं तुमसे सारा रुपया पाई पाई वसूल कर लूँ। मैंने तुमसे सारा अपना रुपया पाई पाई वसूल कर लिया है, ले लिया है। अब मेरे केवल पाँच सौ रुपये शेष बचे हैं, उन्हें तुम मेरे क्रियाकर्म में लगा देना। इतना कहकर उस पिता के सामने वो बेटा चला जाता है, विदा हो जाता है। जय राम जी। इतना कहते ही उस लड़के ने प्राण त्याग दिए। जब वो पिता, वही पिता जिसने अपनी गृहस्थ आश्रम में धोखे से अपने मित्र को जहर देकर मार दिया था, अपने पुत्र की तरफ गहरी दृष्टि से देखता है तो सच में उसे उस हिस्सेदार की सूरत उस लड़के में दिखाई पड़ती है। वो रोते हुए उसे ले जाकर उसकी अंतिम क्रिया करता है और उसकी अंतिम क्रिया करने के पश्चात फिर लौटकर वो अपने घर को नहीं आता, जंगल के रास्ते को चुन लेता है और उस दिन से ही वो व्यक्ति साधु बेला के संत के रूप में बदल जाते हैं। ये कहानी है उस साधु बेला के उन संत की जिन्होंने गृहस्थ आश्रम में झूठ, कपट, बेईमानी से रुपए कमाने को ही अपना ध्येय माना। झूठ, कपट, बेईमानी से किया हुआ, कमाया हुआ धन इस तरह से किसी भी रूप में अवश्य निकलता है। इसीलिए चाहे कम कमा लिया जाए, लेकिन ईमानदारी से कमाया जाए, किसी का दिल दुखा के ना कमाया जाए, किसी के साथ बेईमानी करके ना कमाया जाए, किसी से झूठ बोलकर कोई चीज़ ना कमाई जाए, क्योंकि बुरे पापों का फल भोगना पड़ता है। इसका प्रत्यक्ष उदाहरण आज की ये कहानी है। क्या अब भी बुरे कर्म करने वाले, पाप की कमाई करने वाले लोगों की इस सत्य घटना को सुनकर भी आंखें नहीं खुलेगी?